अहस सरुकार मेनपूरी से दिखा रहे हैं जहां पर 1 बजे तक 51.35% तक मतदान हो चुका है मेनपूरी में उपचुना हो रहा है लोकसभा GUP अपचुना को लेकर 1 बजे तक मेनपूरी में 31.35% तक उपचुना में वोटिंग की गई है आपको आम वोटिंग परसेंटेस दिखा रहे हैं जुसमें मैनपूरी में अभी तक 31.3-5 प्रतिशत तक मतदान हो चुका है मैनपूरी से आपको बता दे कि मैनपूरी में लोग सभा उपचुना हो रहा है और हमारे साथ हमारे समवादाता विवेक शाही हमारे साथ जुडेंगे विवेक क्या महाल है वहाँ पर अभी तक तो 31.3-5 प्रतिशत वहाँ पर वोटिंग हो चुकी है मैनपूरी जो बाइलेक्शन लोग सभा का है अगर उसकी बात की जाए तो अगर एक बज़े की अपडेट की बात करें तो 31.5 प्रतिशत का अभी तक वोटिंग परसेंटर यानि वोट परसेंट वहाँ पर गिरा हुआ है और अभी भी साम 6 तक मौका है मतदाताहों के पास की बूत पर जाके अपना बदान करें अपने परतियासी को जिस परतियासी को ने चुना है उसको जो है वहाँ पर जाके अपना मतदिकार का प्रियोग करके मत को डालें अगर कि मैंट पूली से Czechosal Buddhist घ्राजवली की बात करें तो संब्सक्राइब गश्चान आमनि वीज़ की परसेंट ने नि pais वेक गंड़ेरें टेके अरों का इया इसमें अभी सामाजबादी पार्टी का डेलेगेशन जो है उनके मुखे स्थाचतक मनोज पांडे के निर्वाचन आयोग पहुचा था यहां पे उत्ता प्रदिश के मुखे निर्वाचन आयोग से नोने बात्चीत दिखिए अपना ग्यापन भीशों का तमाम सिकायते भी दर्श कर और विदायक और पुर कविड़ मंति रग्धास नोत्रा भी आपे मुखे ने बात्चीत ने बताया कि समाजबादी पार्टी करता हूँ पे लगातार करवाई हो रही है मैंपूरी को और एक तरद से और स्थाई जेलों में परवर्टित कर दिया गया है वहां समाजबादी परशने वोट कम से कम गिरे और लोगों को धंगाया जा रहा है और उन पर जूटे जिला प्रसासन के ऊपर ये बहुत बड़ा आरोप इन लोगन लगाया कि प्रसासन ये कह रहा है कि चुनाओं के बाद इस तर दोर जारी है लगातार एक हपते से समाजबादी पार्टी का परशासन पर देखा जाए तो पूरा यादव परिवार ही वहां पर प्रसासन पर आरोप लगा रहा है देखिए मैंटपूरी के जो लोगसबा का बाई लक्षन है वो समाजबादी पार्टी के लिए बहिलादी महत्यपूर है क्योंकि इस सीट से उसकी पर्टिष्ठा और परंपरा काफी जूड़ी हुई है नेता जी मुलाहिम सिंग जादो जो है कि उनीस समाजबादी पार्टी का घड़ मानना जाता है मैंटपूरी इसलिए समाजबादी पार्टी और अखले स्यादों का पूरा फोकॉस मैंटपूरी पे है मैंटपूरी के दुर्गों को भेतने का प्रयास जो पार्टी इंता पार्टी कर रही है और समाजबादी पार्टी उस जा रहा था कि सफा के पच्छ में कम से कम वोट गिरें इसी बीच अखिलिश यादों ने नेता जी की एक तश्वीर सेयर करके उनको बोला कि अगर आपका एक वोट नेता जी के लिए सच्छी श्रधांजली है जी नंदनी मत्दान के बाद उन्होंने एक भाव करने वाला ट्वीट किया जिसमे नेता जी को सत्वेर सत्वीर को सत्वांजली नगर आये उन्होंने पर्शुच में लिखा क्यों प्रशासन से लेके कि षर आपकर हैं तो काम नहीं करने दे रहा है वहां के जो पॉलिंग एजन्ट है तो तमाम प्रकार के आरोप अकलिए श्यादों ने भी लगाए है बात के जाए रामपूर का तो रामपूर तक अभी तक तीनों उपचुनाव सीटों पर देखा रहे तो रामपूर में सबसे जादा सबसे कम वोटिंग होई अभी तक तो रामपूर का तो रामपूर का जो वोटिंग पर्थेने जाए बाती है नों तो मुलकाम ले बेहा दिकम है और मैं बदाना चाहा हूँ कि रामपूर में सपायकारे करता हूँ पुलिस की बीकुछ उपरी आई थी यहां पे कुछ देर के लिए और रामपूर में एवियम में गरबडी भी देखने को मिली थी वहां के बुद्ध नमर 229 से लेके 230-222 ऐसे कई जगह हैं मुझपर मकवली से लेके रामपूर कर जहां पे एवियम में गरबडी देखने को मिली थी जिसके वए वोटिंग पर्थेट वहां पे काफी दिमी ह पिवेक जिस तरीके से देखा जा रहे हैं लगतार आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं लगाया जा रहा है कि वो चुनाओ को निस्पच्छ नहीं करा रही है चुनाओ बेधांदली करा रहे है वोटिंग परसेंटेर में घरबड़ी करा रहे है और जो समाजवादी पार्डी के जो भोटर है उनको गुमराग किया जाना तक वोटिंग ना करना है वही सूबे के साकाइड़ा मुंत्री जेपियस ट्राटोर में वोटिंग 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 परसेंटेर में घरबड़ी पार्डी के वोट आराजक्ता और जूट का माहर बना रही है प्रदे सरकार निस्पच्छ चुनाओ करान चाहता है समाजवादी पार्टी को अपने हार दी करें इसलिए वोट पहले से ही अपने लिए एक सिल्फ डिफेंस के लाइए कि निस्पच्छ चुनाओ नहीं हो रहा है बात के जाए रामपूर की तो रामपूर में भी आजम खान लगातार आरोप लगा रहा है उनकी पत्नी ने भी वोट डाल दिया है उनकी पत्नी ने भी आरोप लगाया है देखिए आजम खान भारतिये पार्टी की सरकार पर आज स्यारोप लगा रहा है वो काफी अर्श्यारों लगा रहा है वो जेलों में बन भी थे उसके बाद उनकी विधायका भी चली गई अभी रामपूर का चुनाओ उनकी भी प्रक्रिष्टा का चुनाओ है कि आजम खान भारतिया वहां से उसके कई सालों से सांसाद विधायक बने हुए थे उसके जनता का प्रते जित्व करते थे जब स्रकार में उनकी अपने लोग भी है अल्पसंद क्या समुदाय का उनका भारी समर्थन है और देखाना तो इस समुदाय में उनकी पकड़ भी ह और आरूप प्रते रोग का दोर तो इसमें लगेगा है इसमें आरूप प्रते रोग जुबानी जंग यह सारी चीज़ा होती है जिस तरीके से वोटिंग परसेंटेज का रोजहान देखका लगता है कि उप्चुनाव में जहां वहां की जनता का समर्थन ज्यादा मिला है तीनों प्चुनाव में जिस तरीके से देखा जाये तो अभी इसलिए खोड़ी दुरो के लिए अई भूत अपर मतदान भी रूपाता जिसको से वोटिंग परसेंटेज काफी खम दिखाए जा रहा है तमाब जानकारी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका वीबेक आपको बता दे कि रामपूर में इस वक्त की वोटिंग परसेंटेज है और खतौली में अब तक 33.2 परसेंट अभी तक वोटिंग की गई है बता दे कि इन तीनों सीटों पर उपचुनाओ हो रहा है रामपूर में आजम खां की विधाय के रद होने के बाद ये उपचुनाओ करवा जा रहा है बता दे कि आज वोटिंग शाम के 6 बजे तक होगी वहीं अभी तक रामपूर में 19.2 परसेंट तक वोटिंग की गई है खतौली की बात करें तो खतौली विधानसभा सीट पे अभी 33.2 परसेंट वोटिंग की गई है लागातार हम आपको दिखा रहे हैं उपचुनाओ को लेकर कितनी परसेंट वोटिंग की गई है आपको बता दे कि अभी तक रामपूर में और खतौली में रामपूर में वहीं बात करें तो रामपूर में 19.2 परसेंट वोटिंग की गई है रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार